नमस्कार मैं अश्वेत और आप देख रहे हैं निउस फॉनेशन बिहार में एंडिये की सरकार बन गई और एंडिये की सरकार बनने के साथी साथ प्रधान मंत्री नरेंटर मोधी बिहार आने वाले हैं बिहार आने वाले हैं नरेंद्र मोदी और बिहार के लोगों को बड़ी सोगाद देने वाले हैं जानकारी बिहार के डेपटी सीम विजय कुमार सिंधा ने बिधान सभा में दी है एक तरब जहाँ आपको बता दे पथ निर्मान मंत्री विजय कुमार सिंधा ने विधान सभा में कहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी अपने प्रास्तावित बिहार दोरे के समय राज में दो पूलों की सौगात देंगे पीएम मोधी गंगा में जेपी सेतु में समनांतर और बकसर में गंगा नदी पर पूल के निर्मान की अधार शील रखेंगे यह बिहार से विकास है यह पूल मिल के पत्थर साबित होंगे सीम विजय कुमार सिन्धा ने तजश्वी यादब पर पिता लालू यादब के समराज को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है उन्होंने कहा है कि प्रदेश के विकास की जगत तजश्वी यादब अपने विकास में जुटे हुए है ज्वानकारी के मुताविक लोग सव अपारे में जन सभा को संबोधित करेंगे इस दोरान केंच सरकार की कई ओजनाओं का घाटन और शिलन्यास भी करेंगे पीम मोधी के बिहार दौरे को लेकर रेलवे भी तैयारी कर रहा है इससे पहले जनवरी फरवरी महीने में प्रदार मंतरी के दौरे के दो काईटर मिस भाग लेंगे और जिसमें 2024 के जीत का मंतर देंगे जानकारी ये भी है कि इस महीने रक्षा मंतरी राजनास सिंग भी बिहार आ रहे हैं जो दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे रक्षा मंतरी का बिहार दौरा 28 परवरी को हो सकता है इस दिन वे सीता मढ़ी छप्रा मधु बनी दर्भंगा में किसी दो स्थानों पर जनसभा को संबोधित करेंगे एक तरफ जहां प्रधानमंती नरेंद्र मोधी तीन मार्च को बिहार आ सकते हैं ऐसी अभी तक सूत्रों के हवाले से जो खबर निकल कर सामने आ रही है और यहां आने के बाद वो चंपारन में जनस होगा कि प्रधानमंती नरेंद्र मोधी बिहार दौरे पर होंगे वहीं दो हजार चौबिस क्लोकसवा चुनाव के मद्दे नजर को देखते हुए उनकी जो रैली है वो भव रैली आयोजन करवाई जाएगी और उससे पहले 28 फरवरी को राजनात सिंग भी बिहार आने वा पिलहाल के लिस खबर में इतना ही